कि 498A में इंटरिम बेल लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब भी पुलिस आपको गिरफ्तार करने के लिए आपके घर पर पहुंचेगी तो आप आप सभी लोगों के मन में अक्सर एक सवाल उत्पन्न होता है कि 498A के केस में इंटरिम बेल लेने के बाद क्या होता है। जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा, 498A के केस में हालांकि इंटरिम बेल लेने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन अगर उसके साथ कोई भी गंभीर प्रवृत्ति का सेक्शन जुड़ा हुआ है तो आपको इसमें इंटरिम बेल लेने की ज़रूरत होती है। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे विस्तार से कि क्या होगा इस इंटरिम बेल लेने के बाद। मैं एडवोकेट mohini mona आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं आप सभी का पसंदीदा चैनल mohini Mona Advocate। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल साफ-साफ तौर पर ये बात कह दी है कि अगर 498A IPC की धारा के तहत किसी पत्नी ने अपने पति और ससुराल पक्ष के अन्य सदस्यों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी है तो ऐसी स्थिति में पुलिस को ये अधिकार नहीं है कि वो जाकर के सीधा गिरफ्तार करेगा, बल्कि इस एफआईआर को एक समिति के पास भेजा जाएगा और वो इसकी जांच पड़ताल करेगी और और इस समिति की रिपोर्ट के बाद ही निर्णय लिया जाता है कि आगे गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी। लेकिन उसके बावजूद भी ये बात भी सच है कि अगर 498A की धारा के साथ-साथ अन्य और भी गंभीर प्रवृत्ति के सेक्शंस लगे हुए हैं तो यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ती है कि आप इंटरिम एप्लीकेशन के लिए कोर्ट में पहुँचे। अब मान लेते हैं कि आप पति हैं और आपने अपनी पत्नी के द्वारा जो आपके खिलाफ की गई है एफआईआर, उसमें अग्रिम जमानत के लिए आपने अर्जी दे दी है, आवेदन कर दिया है, एप्लीकेशन फाइल कर दी है और आप इसके अंदर एक जमानत लेने के लिए तैयार हो जाते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग ये भी सोच लिया करते हैं कि उनको अगर बेल मिल गई है तो केस ख़त्म हो गया है। इसी बात पर चर्चा करने के लिए मैंने आपके साथ एक पहले भी वीडियो बनाया है, आप प्लीज़ उसको देखिएगा, सुनिएगा और समझिएगा कि आपको ज़मानत मिलने का अर्थ केस ख़त्म होना नहीं होता है, बल्कि इसका अर्थ ये होता है कानूनी तौर पर कि जब पुलिस आपको गिरफ्तारी करने के लिए आएगी तो उस समय पर वो ज़मानत पर आपको छोड़ देगी। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब आपका केस किसी भी कोर्ट में पेंडिंग है, वहाँ पर प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, तो जब तक इस मुकदमे का अंतिम फैसला नहीं आ जाता तब तक आपको एक मिनट के लिए भी गिरफ्तार पुलिस के द्वारा नहीं लिया जा सकता है। तो आज के वीडियो के माध्यम से आप सभी ने समझा कि 498A में इंटरिम बेल लेने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जब भी पुलिस आपको गिरफ्तार करने के लिए आपके घर पर पहुंचेगी तो आपको जमानत पर रिहा कर देगी और इसके साथ साथ जब तक आपका कोर्ट में केस चलता रहेगा, अंतिम निर्णय नहीं आएगा, तब तक आपको गिरफ्तार पुलिस के द्वारा नहीं किया जा सकता। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.